गाइस इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि कैसे आप लोग अपने एयरटेल के इंटरनेट की स्पीड को बढ़ाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों एयरटेल के इंटरनेट की स्पीड को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ से SIM card and mobile data के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ से अपने एयरटेल के सिम को सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे अपने एयरटेल के सिम को सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम, तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक बाय डिफ़ॉल्ट एपीएन देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे प्लस के आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे प्लस के आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू एपीएन का फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो गाइस इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे नेम के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। गाइस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना होगा, जो भी हम यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिख रहे हैं आपको कैपिटल में लिखना है, जो भी हम यहाँ पे स्मॉल में लिखेंगे आपको स्मॉल में लिखना है। तो गाइस आपको यहाँ पे नेम में लिख देना है एयरटेल। तो सिंपल से आपको यहाँ पे एयरटेल लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्पेस देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है एल टी ई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी कैपिटल में आपको कैपिटल में लिखना है, जो भी यहाँ पे स्मॉल में आपको स्मॉल में लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ से एपीएन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे एपीएन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है एयरटेल, स्मॉल में आपको लिख देना है एयरटेल। इसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है G P R S Airtel G P R S dot net. तो सिंपल से आपको यहाँ पे लिख देना है Airtel G P R S dot net. इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है, आपका प्रॉक्सी not set रहेगा, पोर्ट भी आपका not set रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे यूज़र नेम के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे लिख देना है एयरटेल। तो आपको यहाँ पे एयरटेल लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्पेस देना है और उसके बाद आपको इंटरनेट लिख देना है। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है, पासवर्ड आपका not set रहेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्वर के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पे गूगल का सर्वर देना होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे लिख देना है W W W dot Google dot com. तो सिंपल से आपको यहाँ पे लिख देना है। इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है। आपका यहाँ पे M M S C not set रहेगा, एम एम एस प्रॉक्सी भी not set रहेगा, एम एम एस पोर्ट ये भी आपका not set रहेगा, एम सी सी और एम एन सी आपके एरिया कोड होते हैं, इनको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। इसके बाद आपको यहाँ से ऑथेंटिकेशन टाइप के ऊपर क्लिक कर देना है और इसमें से आपको यहाँ से सेकंड वाला ऑप्शन है पैप, आपको यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे जाना है और इसके बाद आपको यहाँ पे एपीएन टाइप के ऊपर क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पे लिख देना है डिफ़ॉल्ट। तो गाइस आपको सिंपल सा डिफ़ॉल्ट लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको नीचे जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एपीएन प्रोटोकॉल के ऊपर क्लिक कर देना है और इसमें से आपको यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है I P V four oblique I P V six.
इसके बाद आपको यहाँ पे APN रोमिंग प्रोटोकॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। इसमें भी आपको यहाँ से लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, I P V four oblique I P V six. इसके बाद इस गाइस इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है बीरर होता है, तो आपको यहाँ से बीरर के ऊपर क्लिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे जो सबसे पहले अनस्पेसिफाइड ठीक है इसको अनटिक कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ से एल टी को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे इसको सेव कर देना है। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एयरटेल एल टी नाम का यहाँ पे एक नया पिन क्रिएट हो चुका है। इसके सामने आपको यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे उसके कुछ सेकंड के बाद आपके एयरटेल के इंटरनेट की स्पीड पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो गाइस इस तरह से आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में एयरटेल के सिम में इस एपीएन का यूज़ करके अपने एयरटेल की इंटरनेट की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.